इस कहानी को पढ़ने से आप अपने लाइफ के वैल्यू को समझ जाएंगे और आप अपने जीवन के महत्वपूर्ण पल को बर्बाद नहीं करेंगे। तो चलिए अब कहानी को स्टार्ट करते हैं। एक बार एक बच्चे ने अपने पापा से पूछा, पापा मेरी लाइफ की क्या वैल्यू है? तभी पापा ने कहा, अगर तुम सच में अपनी जिंदगी की कीमत समझना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक पत्थर देता हूं। इस पत्थर को लेकर मार्केट में चले जाना है और अगर कोई इसकी प्राइस पूछे तो कुछ मत कहना, बस अपनी तीन उंगली खड़ी कर देना। बच्चा मार्केट चला गया। वो कुछ देर तो वह ऐसे ही बैठा रहा, लेकिन कुछ देर बाद एक औरत उसके पास आई है और उस पत्थर का प्राइस पूछने लगी। वो लड़का एकदम चुप रहा, उसने कुछ नहीं कहा और अपनी तीन उंगलियां खड़ी कर दी। तभी वो औरत बोली, तीन सौ ठीक है, इस पत्थर को मैं तुमसे खरीद लूंगी। लड़का शॉक्ड हो गया। ये पत्थर की कीमत तीन सौ, चूंकि पत्थर जनरली कहीं पर भी मिल जाते हैं, लेकिन उसका प्राइस तीन सौ। वो तुरंत अपने पापा के पास गया और बोला, पापा मुझे मार्केट में औरत मिली थी और इस पत्थर के तीन सौ देने के लिए तैयार थी। पापा ने कहा, इस बार तुम इस पत्थर को म्यूजियम में लेकर जाना और अगर कोई इसका प्राइस पूछे तो कुछ मत कहना, बस अपनी तीन अंगुली खड़ी कर देना। वो लड़का म्यूजियम में गया और वहां पर एक आदमी की नज़र उसके हाथ में रखे पत्थर पर पड़ी और तभी उसने उस पत्थर का प्राइस पूछा। वो बच्चा एकदम चुप रहा और उसने अपनी तीन उंगलियां खड़ी कर दी। तभी वो आदमी बोला, तीस हजार ठीक है, मैं तुम्हें इस पत्थर के तीस हजार देने को तैयार हूँ, ये पत्थर तुम मुझे दे दो। वो लड़का फिर से चौंक गया और जाकर अपने पापा से कहा, म्यूजियम में मुझे एक आदमी मिला था और इस पत्थर के तीस हजार देने को तैयार। उसके पापा ने कहा, अब मैं तुम्हें आखिरी जगह भेजने जा रहा हूँ और अब तुम्हें जाना है कीमती पत्थरों की दुकान पर। अगर वहां पर भी कोई प्राइस पूछे तो कुछ मत कहना, बस अपनी तीन अंगुलियां खड़ी कर देना। वो लड़का जल्दी से कीमती पत्थरों की दुकान पर गया और उसने देखा कि एक बूढ़ा आदमी था जो काउंटर के पीछे खड़ा था। जैसे ही उस बूढ़े इंसान की नज़र उस पत्थर पर पड़ी, वह दम शॉक्ड हो गया। वो काउंटर से बाहर निकला और तुरंत उस बच्चे के हाथ से पत्थर छुड़ा लिया और बोला, तो मैं शॉक्ड हूँ, इस पत्थर की तलाश में मैंने अपनी पूरी जिंदगी गुजार दी। कहाँ से मिला है पत्थर और इसका कीमत कितना लोगे?
वो बच्चा तब भी चुप रहा और अपनी तीन उंगलियां खड़ी कर दी। तभी वो बूढ़ा आदमी बोला, तीन लाख ठीक है, मैं इसके लिए तुम्हें तीन लाख देने को तैयार हूँ, प्लीज तुम पत्थर मुझे दे दो। उस लड़के को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। वो जल्दी से अपने पापा के पास पहुंचा और बोला, पापा वो बूढ़ा आदमी इसके लिए तीन लाख देने को तैयार हैं। तब उसके पापा ने कहा, अब तुम समझे अपनी लाइफ के बारे में, आपकी लाइफ की वैल्यू इस बात पर डिपेंड करती है कि आप अपने आप को कहाँ रखते हैं। ये आपको डिसाइड करना है कि क्या आपको तीन सौ का बनना है या तीन लाख का। जिंदगी में कई सारे ऐसे लोग होते हैं जो आपसे बहुत प्यार करते हैं और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपको सिर्फ वस्तु के रूप में उपयोग करेंगे। उनके लिए आप कुछ भी नहीं है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी लाइफ की वैल्यू क्या होगी। दोस्तों please like and subscribe my channel.